गाजा में इस्राइल और हमास के बीच खतरनाक जंग जारी है लड़ाके इस्राइली फॉच पर हावी नज़र आ रहे है खंडहर बन चुके गाजा का फायदा उठाते हुए हमास के लड़ा के बेहत खूंखार हुगे है इस्राइली बलो और उनके सैने टैंकों को आसान शिकार बनाया जा रहा है गाजा में लड़ी जा रहे है भी शट जंग के फिलहाल ब्रेक लगने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे है इस्राइल की मुश्किले हर बीत्ते दिन के साथ गाजा में बढ़ती ही जा रहे है इस्राइल हमास युद्ध को करीब दस महीने होने वाले है गाजा से हमास के सफाई की उमीद इस्राइल से लगातार दूर होती दिख रहे है लड़ाकों ने तबा हो चुके गाजा में जिस तरग घात लगा कर वार करना शुरू किया उससे इस्राइल लगातार अपने जवानों को खोता जा रहा है हमास लड़ाकों की ओर से गाजा में इस्राइली बलो को चुन-चुन कर निशाना बनाया जा रहा है इस बीच हमास के खतरनाक मिलिटरी विंग अलकसम बिगेड ने एक वीडियो जारी किया है इसमें कई इस्राइली टैंक को फिलिस्तिनी लड़ाकों द्वारा निशाना बनाते हुए दिखाये गया हमास के लड़ाकों ने अलग-अलग जगहों पर तीन इस्राइली टैंकों को निशाना बना कर तबाह किया गाजा में चल रहे इसराइली बलो के उपरेशन में हमास के लड़ा के बड़ा रोड़ा बने हुए है मशीन गनों से भी इसराइली फॉच पर हमला किया गया इससे गाजा के दक्षिड में तल अल हवा पडोस में सैनिको की मौत का दावा किया गया है अलकासिम ने बताया कि ब्रिगेड ने 114 mm कैलिबर के कम दूरी के राजूम रोकेटों से नेट जारी मैक्सिस में इसराइली वलो के कमांड जूम को निशाना बनाया इसके अलावा लड़ाकों ने गाजा के दक्षिड में तल अल हवा पडोस में कई सैनिकों से गिरे एक मरकवा टैंक चार को अल यासिन 105 शेल से निशाना बनाया अलकासिम ब्रिगेड यही नहीं रुकी समुह ने दावा किया कि मध्य गाजा में जूहर अल्दिक के उत्तर में गुसकर आईडियफ पर मोल्टरार के गोले से बंबारी की गए साथ ही खान यूनिश शेहर के पूर्व में आईडियफ के कमांड मुख्याले पर मोल्टरार के गोले दागे गए वहीं प्रतिरोधी सेनानी को 7-7 मिसाइल से एक इसराइली सेन हेलिकॉप्टर को निशाना बनाते हुए भी दिखाया गया जिससे बचने के लिए हलिकॉप्टर की ओर से एंटी फ्लेयर का इस्तमाल किया गया जिसका मतलब ये हुआ कि मिसाइल दे हलिकॉप्टर को लॉक कर दिया। इसके अलावा हमास को हमले में भी बड़ी काम्यावी हाथ लगी है। वीडियो में दो लड़ाकों को आपस में बातचीत करते हुए देखा गया। जहां दावा किया गया कि ये लड़ाके कहते हुए सुने जा रहे हैं कि इस्राइल कभी नहीं सीखता हम उन्हें सिखाएंगे हम उन्हें माल डालेंगे। हमें अब इस्राइल के पैदल सैनिक चाहिए हम इस्राइली टैंकों को तबाह करते करते ऊट चुके हैं। वहीं इसलामिक जिहाद की अलकुट्स ब्रिगेड ने भी अपने उपरेशन की जानकारी दी जिसमें लड़ाकों ने गाजा में इसराइली बलो का जीना मुश्किल कर दिया। समूह ने बताया कि गाजा के दक्षड पश्चिम में तालल हवा पडोस में 60 केलिबर मोर्टरार गोले से इसराइली सैनिको और वहानों को पर बंबारी की गई। इसके अलावा लड़ाकों ने अलकसम ब्रिगेट के लड़ाकों के साथ मिलकर भी कई अभियान चला कर इसराइली फौज पर जम कर बरसे। अल्ला हुआ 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 झाल झाल